नमस्कार दोस्तों, मैं ही Pradeepdubey. सो यहाँ पे अगर आप क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर रहे हैं या क्रेडिट कार्ड ले रहे हैं तो आपका जो CIBIL है कौन कितना होना चाहिए, Experian, TransUnion CIBIL, EQUIFAX और Highmark किसमें कितना होना चाहिए जिससे आपके Credit card Apply करने में कोई इफेक्ट ना पड़े, लो लिमिट आपको ना मिले। हम आपको सब कुछ इस वीडियो में details में बताने वाले हैं। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कर देना। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन को ऑन कर देना। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आज के टाइम में और पहले के टाइम में आप देखते थे कि कोई भी CIBIL का ऐसा कोई महत्व नहीं था, गारंटेड के बिहाफ पे लोन और बड़े-बड़े ऐसे चीज़ें पास होती थी। बट आज के टाइम में पैन कार्ड आया और इसके बिहाफ पे फ्रेंड आप लोगों को जो भी डेटा है उसमें सेफ रहता है और इसी के बिहाफ पे आपको लोन क्रेडिट कार्ड दिए जाते हैं। बट यहाँ पे आ गया CIBIL की बात कि कितना होना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे चार ब्यूरो में से दोस्तों अगर आप ये सोचते हो कि मैं हाई मार्क ज़्यादा, सॉरी, अगर मैं Experian हाई कर लिया, CIBIL हाई कर लिया और मेरा EQUIFAX और हाई मार्क लो है और इसमें कोई दिक्कत नहीं है तो मुझे कार्ड मिल जाएगा। तो मैं आपको बता दूं, कोई भी बैंक अगर आपके CIBIL को ट्रैक करता है तो TransUnion CIBIL को देखता है, उसको मान्यता ज़्यादा देता है, उसको ज़्यादा प्रायोरिटी मिलती है। बट फिर उसके साथ साथ आपके अदर ब्यूरो में भी ये लोग चेकिंग करते हैं, वहाँ पे एंट्री नहीं होती है बट उसमें भी चेक होती है। देखिए अलग अलग जो कंपनियां हैं, अलग अलग एनएफसी कंपनियां हैं, मोबाइल एप्लीकेशन है, ये लोग रिपोर्ट जो है अधिकतर देखोगे जब आप कोई डिफॉल्ट करते हो तो ये लोग CIBIL में और Experian में कर देते हैं। दो जो है उसमें ये लोग जल्दी नहीं करते। बट फ्रेंड होता क्या है कि अगर आप टाइम से रीपेमेंट कर रहे हो तो आपका Experian रिपोर्ट अपडेट हो जाएगा, TransUnion CIBIL अपडेट हो जाएगा, बट आपका हाई मार्क और EQUIFAX आपका अपडेट जल्दी नहीं होता है। सो ये लोग होता क्या है कि ये लोग प्रायोरिटी दे दिए CIBIL को और इन लोग को पीछे कर दिए। तो फ्रेंड यहाँ पे अगर आप लोन क्रेडिट अप्लाई कर रहे हो फ्रेंड, अगर आपको एक अच्छी लिमिट चाहिए तो आपका दोस्तों चारों में एंट्री होना चाहिए। कहने का मतलब है कि आपका EQUIFAX या हाई मार्क अगर आपका लो है 200, 300, 400, 500 है, इससे दिक्कत नहीं है, उसमें एंट्री होना चाहिए। अगर उसमें एंट्री नहीं है तो अगर आपका कार्ड अगर अप्रूव हो गया है तो लिमिट आपको कम मिलेगा। अगर आपका एक कार्ड में लिमिट अगर मिल गया, दूसरे कार्ड में आपको जल्दी नहीं मिलेगा। फिर यहाँ पे आपका चारों में होना जरूरी है। अगर दोस्तों आपका Experian में और आपका CIBIL में आपका अपडेट है, आपका शो कर रहा है और इन दोनों में शो नहीं कर रहा है, तो जिस कंपनी से आपका लोन था आप उन्हें आरबीआई की गाइडलाइंस भेज सकते हो कि आरबीआई गाइडलाइंस के अनुसार इसमें रिपोर्ट करना अनिवार्य है। अगर आप रिपोर्ट नहीं करते हैं तो हम आरबीआई को आपके खिलाफ कंप्लेन करेंगे। आप ऑफिशियल साइट पे जाके ईमेल करके कंप्लेन कर सकते हैं। इस पे आरबीआई कड़ी एक्शन लेगा, क्योंकि जो चीज़ें आरबीआई की तरफ से बनाई गई है उसे कोई तोड़ नहीं सकता है। बट फ्रेंड आज के टाइम में गुप्त तरीकों से लोग पालन नहीं करते हैं। बट होता क्या है, सही तरीके से आप जो है कम कंप्लेंट करने का प्रोसेस जो होता है वो आपको मालूम होना चाहिए।
तो ये काम जरूर करें। और दोस्तों एक चीज़ याद रखना, कभी-कभी आपका CIBIL अपडेट नहीं होता है, टाइमिंग लगता है दो ब्यूरो में, हाई मार्क्स और EQUIFAX में, दो में आपका हो जाता है, जैसे कि आपका CIBIL और Experian में, इन दोनों में बहुत पीछे होता है, तो आपको डरना नहीं है। जहाँ से लोन था उन्हीं को आपको चैटिंग करना, अगर हेल्प नहीं करते हैं तो आप जो है आरबीआई को कंप्लेन कर सकते हैं। फ्रेंड कभी आपने दिमाग में ये मत सोचना कि मेरे पास ये दोनों में मेरा रिपोर्टिंग शो करा, दो में नहीं है तो मुझे कार्ड मिल जाएगा। याद रखना अगर दोनों में आपका अपडेटिंग नहीं है तब भी आपको दिक्कत हो सकता है, क्योंकि चारों को मान्यता खुद आरबीआई ने दिया है, तो चारों का मान्य भी होना जरूरी है, समझे ना। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक करना, इसमें शेयर कर देना। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।